हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का हमारे चैनल लर्निंग यूनिवर्स में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम शिक्षा निदेशालय दिल्ली सरकार द्वारा जारी छठी क्लास की विज्ञान की वर्कशीट नंबर तेरह, जो कि तेरह नवंबर के लिए है, उसको पढ़ेंगे और इसके क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। आज का जो आपका विषय है पौधों को जानिए, तो इस विषय के अंतर्गत पौधे का जो एक अंग होता है फूल, उसके बारे में जानेंगे। फूल के कितने भाग होते हैं, उन भागों के क्या कार्य होते हैं और कैसे ये भाग फूलों की वृद्धि में और नए फूलों को बीजों की उत्पत्ति में सहायक होते हैं। इस रिलेटेड आपके क्रियाकलाप हैं, उनको भी आपको करना है। तो पूरी वीडियो देखेगा, बहुत आसान है और बहुत ही रोचक है। तो चलिए हम इस वर्कशीट को स्टार्ट करते हैं। फूल पौधों का सबसे खूबसूरत और रंगीन भाग है। यह तने या शाखा से एक छोटे से डंठल की सहायता से जुड़ा रहता है। एक फूल के डंठल के आधार से ऊपर की ओर चार चक्कर होते हैं। एक फूल में बाह्यदल, पंखुड़ी, पुंकेसर और स्त्री केसर होते हैं। अब देखिए बच्चों, आपके सामने ये फूल का एक चित्र है। आपकी वर्कशीट में आपको जब चाहे सॉफ्ट कॉपी मिलेंगे चाहे हार्ड कॉपी में, तो आपको फूल का चित्र मिलेगा। अब ये बता रहा है फूल आपको, जैसा कि हमको पता है कि पौधे का सबसे खूबसूरत या और रंगीन चीज़ क्या होती है, फूल होता है। पौधे की खूबसूरती, जैसे गुलाब है तो गुलाब की खूबसूरती किससे है? उसके कांटों से नहीं, उसके फूल से होती है। गेंदा का फूल है तो किस लिए है? उसके फूल से। अब क्या होता है, फूल जो होता है तने से डंठल के माध्यम से, आप जैसे देखते हैं ये कोई पेड़ है तो ये इसका तना हो गया और एक ऐसे डंठल से फिर यहीं से फूल ऐसे खिला हुआ होता है, तो ऐसे ही फूल होता है। अब फूल का जो चार बाह्यदल होते हैं, जैसे आप बाह्यदल क्या है इस फूल का, जैसे हम इसको बड़ा करते हैं बच्चों, ये देखिए थोड़ा बड़ा करते हैं फिर आपको दिखेगा, क्योंकि जब आप एक बार आप देख के समझ जाएंगे तो आपको बहुत ही फ़ायदा मिलेगा। देखिए ये जो एक दो तीन और एक उस तरफ चार होते हैं, ये हर फूल में ये बाह्यदल होते हैं, इन्हें बाह्यदल बोलते हैं। इसके अलावा क्या होता है, चार अंग होते हैं। अब इसके बाद बाह्यदल के बाद जैसे ये जो पत्तियां होती हैं, ये इन्हें दल या इन्हें पंखुड़ी बोलते हैं। यानी ये बाह्यदल के बाद ये पंख, प, प, जो पौधे के जो चूँकि जो उसका स्त्री केसर और पुंकेसर होता है वो बाह्यदल और पंखुड़ी के बाद बीच में होता है ताकि वो सुरक्षित रहे। ये हो गया। इसके बाद देखेंगे कि ये छोटे छोटे ऐसे, ये जिनके ऊपर ऐसे देखेंगे क्या है, गोल थोड़ा, हाँ ये आकृति बनी हुई है, इन्हें क्या बोलते हैं? पुंकेसर, यानी परागण कोश, क्योंकि इसी में पराग होता है और इसे पुंकेसर बोलते हैं। और सबसे बीच में ये देखिए यहाँ अंडाशय ये होता है और इसके बीच बीच में ये जो भाग गया है इसे वर्तिकाग्र अंडाशय और इस पूरे हिस्से को स्त्री केसर बोलते हैं। तो आपने देख लिया कि जो पौधे होते हैं उसके चार भाग कौन-कौन से होते हैं। आपने इस चित्र के माध्यम से देख लिया। सबसे नीचे क्या होता है? बाह्यदल। इसके बाद इसके ऊपर ये जो पंखुड़ियाँ होती हैं इसे पंखुड़िया दल बोलते हैं। इसके बाद ये जो पाँच छः एकदम पतले पतले आकार के होते हैं, निकले होते हैं, इन्हें पुंकेसर परागण कोश बोलते हैं। और सबसे बीच में जो होता है अंडाशय, और इसी से ऊपर आगे गया वर्तिकाग्र, और दोनों को मिलकर क्या बनता है? स्त्री केसर कहते हैं। अब देखिए इनके कार्य क्या-क्या होते हैं ये हम यहाँ पढ़ेंगे। हम्म, थोड़ा क्लियर आ जाए। हाँ देखिए फूल के भाग, तो पहला फूल का भाग क्या होता है? बाह्य दल। देखिए हरी पत्ती जैसी संरचना होती है, जैसे देखिए बेटा ये फूल है तो फूल में जो हरी पत्ती जैसी संरचना है यही होती है, जो कली की रक्षा करते हैं। वे एक फूल का सबसे बाहरी भाग होते हैं। जैसे हमने बताया फूल का सबसे बाहरी भाग क्या होता है? बाह्यदल। फिर होती पंखुड़ी, फूल का रंगीन भाग होती। बाह्यदल के बाद देखेंगे सबसे पहली जो परत होती है वो पंखुड़ी की होती है। ये खुशबूदार होते हैं, ये परागण के लिए कीटों को आकर्षित करते हैं। अब देखिए परागण के लिए कीट को कौन आकर्षित करते हैं? मधुमक्खी या कीटों को कौन आकर्षित करते हैं? आपके पंखुड़ी। तो परागण में सबसे ज़्यादा सहायक कौन होती है? पंखुड़ी। ये दूसरी बाह्य चक्र होते हैं, यानी आपके बाह्य दल के बाद दूसरा दल कौन सा बाहरी चक्र क्या होता है? पंखुड़ी। आपका तीसरा है पुंकेसर। फूल के नर जनन अंग को क्या बोलते हैं? पुंकेसर। पुंकेसर को ही आप ये समझ लीजिए फूल के नर जनन अंग बोलते हैं। प्रत्येक पुंकेसर में एक डंठल होता है जिसे तंतु कहते हैं, और यह थैलेनुमा संरचना परागण कोश होता है जिसमें पराग कण होते हैं। अब देखेंगे, इसको बड़ा करते हैं, ये देखिए आप, हम्म, एक थोड़ा और क्लियर हो जाए। हम्म, देखिए ये जो डंठल होती है और डंठल के बाद ये जो थैली नुमा है यही परागण परागण परागकोश कहलाता है और जिसमें परागकण होते हैं। तो यहीं से जो पंखुड़ियों पे आकर्षित होकर कीट आते हैं तो यहीं से पराग लेते हैं और फिर वो जहाँ भी जाते हैं परागण करते हैं और दूसरे फूलों पे जाते हैं। इस तरह से परागण की प्रक्रिया होती है। तीसरा भाग हो गया। चौथा क्या है? चौथा भाग होता है स्त्री केसर। फूल का मादा जनन अंग होता है। पुंकेसर नर जनन अंग, स्त्री केसर, मादा जनन अंग। इसमें अंडाशय, वर्तिका तथा वर्तिकाग्र होते हैं। देखिए अब फूल में जैसे ये पंखुड़ी उंखुड़ी सब हटा देंगे तो सबसे बीच का हिस्सा ये जो बचा ये अंडाशय हो गया, और ये जो हिस्सा है इसे वर्तिका और इसे वर्तिकाग्र बोलते हैं। और इन पूरे, इस पूरे हिस्से को क्या बोलते हैं? स्त्री केसर। तो बच्चों हमने जो फूल होते हैं, फूल के बहुत रोचक जो चार अंग होते हैं उनके बारे में जाना, उनकी संरचना क्या होती है और ये इनके कार्य क्या होते हैं। अब देखिए फूलों के कार्य क्या होते हैं। भाई फूल होते हैं तो फूल आखिर जो भी पौधे हैं तो फूलों के कार्य क्या होते हैं इसके बारे में पढ़ते हैं। फूल पौधों का जनन अंग है। क्या होते हैं फूल? पौधों का जनन अंग। जैसे यहाँ मान लीजिए कि अगर फूल नहीं होंगे तो फिर पौधे का बीज कैसे बनेगा, फिर उस एक पौधे से दूसरे पौधे कैसे उत्पन्न होंगे, यानी जनन अंग क्या है? फूल। इसमें रंगीन पंखुड़ियाँ होती हैं जो कीटों को आकर्षित करती हैं और परागण में मदद करते हैं। दूसरा चीज़, फूल परागण के लिए मदद करते हैं। तीसरा, परागण के पश्चात फूल बीज उत्पन्न करता है, और जब परागण होता है उसके पश्चात ही फूल से बीज उत्पन्न होता है। तो फूलों के ये तीन कार्य होते हैं। तो आपने फूल हो क्या होता है, फूल के कितने भाग होते हैं, उन भागों के कार्य क्या होते हैं और फूल का कार्य क्या होता है, ये सब बच्चों हमने पढ़ लिया। अब देखिए आपके लिए क्रियाकलाप है, बहुत ही रोचक है और बहुत ही आपको अगर आप करेंगे तो आपको करने में इसको बहुत मज़ा आएगा। आपको क्या करना है, अपने पास से अलग-अलग दो फूल लेने हैं, इनके बाह्यदल पंखुड़ी का निरीक्षण करना है, फिर ऊपर दिखाए गए चित्र की सहायता से पुंकेसर को पहचानने का प्रयास करना है। पहले आप बाह्यदल और पंखुड़ी का निरीक्षण करेंगे, फिर उसका पुंकेसर क्या है उसको पहचानेंगे। इसके बाद क्या करेंगे, आप धीरे-धीरे पंखुड़ियों और पुंकेसर को हटा देंगे, यानी उसकी जो पंखुड़ी और पुंकेसर को हटाएंगे, स्त्री केसर और बाह्यदल को नहीं, ताकि आप स्त्री केसर या पिस्टिल को स्पष्ट रूप से देखें। नीचे दी गई तालिका में अपनी टिप्पणी दर्ज कीजिए। और जब ये सब चीज़ आप निरीक्षण कर लेंगे तो एक तालिका बनाएंगे और उसमें ये जैसे ये बनी हुई है ऐसे आप बनाएंगे और उसमें क्या-क्या आपने चीज़ें देखी उसके बारे में आपको लिखना है। जैसे यहाँ पे एक उदाहरण दे रहा है, फूल का नाम इसने मान लो गुलाब लिया, आप कोई और फूल ले सकते हो, आप गुड़हल ले सकते हो, गेंदे का फूल ले सकते हो, बहुत सारे और भी जो अन्य फूल होते हैं उनको ले सकते हो। बाह्य दल की संख्या कितनी है, तो बहुत अधिक, और रंग क्या है, लाल। तो अब हो सकता है गुलाब जो आपने लिया सफ़ेद रंग का भी होता है, तो सफ़ेद रंग का लिखेंगे। तो कितने उसमें है, कितनी बाह्य दल, चार होती हैं, चार से अधिक हैं, ये आप लिखेंगे। पंखुड़ी की संख्या कितनी थी, तो आप काउंट कर लेंगे कितनी पंखुड़ी, पाँच, और पंखुड़ी का रंग क्या था, हरा, जो भी रहा हो आप लिखेंगे। क्या बाह्यदल और पंखुड़ी जुड़े हुए थे या अलग-अलग, तो आप देखेंगे कई सारे जो फूल होते हैं उसमें बाह्यदल पंखुड़ी जुड़े होते हैं, तो आप देखेंगे जुड़े हैं अलग, ये आप लिखेंगे। पुंकेसर स्वतंत्र अथवा पंखुड़ी से जुड़े हुए हैं, अब आप देखेंगे पुंकेसर भी स्वतंत्र है या पंखुड़ी से जुड़े हुए हैं।
स्त्री केसर उपस्थित है या नहीं है, तो इसको भी आप लिखेंगे। तो ये पूरी आपको एक तालिका बना के बच्चों लिखना है। तो आप दो फूल लेंगे और उनके बारे में आपको क्रियाकलाप करना है। आपको अच्छा लगेगा, इसलिए इस क्रियाकलाप को जरूर करिएगा। अब आपके जो प्रश्न हैं बहुत ही आसान है। देखिए, एक पौधे का प्रजनन अंग का नाम बताइए। तो पौधे का प्रजनन अंग क्या होता है? अभी आपको पढ़ाया गया पौधे का प्रजनन अंग, ऊपर आके चेक करते हैं पौधे का प्रजनन अंग क्या होता है। स्त्री केसर और पुंकेसर। फूल के किस भाग में पुंकेसर और परागकोश उपस्थित होते हैं? अब देखिए, फूल के किस भाग में पुंकेसर और परागकोश उपस्थित होते हैं? तो इसका उत्तर आपको क्या होगा? पुंकेसर। पौधे का कौन सा भाग परागण में मदद करता है? तो आपको पता है पंखुड़ी। पंखुड़ी ही कीटों को आकर्षित करती है। एक फूल के नर और मादा प्रजनन अंग क्या है? स्त्री केसर और पुंकेसर। तो ये आपके उत्तर हो गए। आपको देखिए बच्चों, एक चित्र दिया गया है, आपको ये चित्र पहचानना है। आप वर्कशीट में इसे पहचानिएगा, ये आपको करना है। हमें आशा है आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। काफ़ी हमने रोचक तरीके से पढ़ा कि जो पौधे होते हैं, पौधे का भाग जो फूल होता है उसके कितने भाग होते हैं और उनके क्या-क्या कार्य होते हैं। तो वीडियो देखने के लिए आप सभी बच्चों का धन्यवाद।